हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, नेत्रदान में रोगी में किस भाग का प्रतिरोपण किया जाता है? इसका सही आंसर है नेत्रदान में रोगी में कॉर्निया का प्रतिरोपण किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की ऊपरी परत के लिए सियाल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? इसका सही आंसर है पृथ्वी की ऊपरी परत के लिए सियाल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग होम्स ने किया। अगला क्वेश्चन है, रॉकेट को चलाने में प्रयुक्त ईंधन क्या कहलाता है? इसका सही आंसर है रॉकेट को चलाने में प्रयुक्त ईंधन प्रणोदक कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, चोल प्रांत को क्या कहा जाता था? इसका सही आंसर है चोल प्रांत को मंडलम कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय दृष्टिविहीन संस्थान कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान देहरादून में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? इसका सही आंसर है प्रथम वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्कूल टीवी का प्रसारण कब प्रारंभ किया गया? इसका सही आंसर है भारत में स्कूल टीवी का प्रसारण 24 अक्टूबर 1961 ईस्वी में किया गया। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या न्यूनतम है? इसका सही आंसर है जम्मू व कश्मीर में विधान परिषद की सदस्य संख्या न्यूनतम है। अगला क्वेश्चन है, इतिहास में चोल शासक किस प्रकार के प्रशासन के लिए प्रसिद्ध है? इसका सही आंसर है इतिहास में चोल शासक ग्राम प्रशासन के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, विश्वेश्वरैया राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है विश्वेश्वरैया राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान नागपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी साहित्यकार कौन है? इसका सही आंसर है ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी साहित्यकार सुमित्रा नंदन पंत है। अगला क्वेश्चन है, पूर्णतः हिमाच्छादित हिमाचली महाद्वीप कौन सा है? इसका सही आंसर है पूर्णतः हिमाच्छादित महाद्वीप अंटार्कटिका है। अगला क्वेश्चन है, निकट दृष्टि के दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है?
इसका सही आंसर है निकट दृष्टि के दोष में प्रतिबिंब रेटिना के सामने बनता है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने यह घोषणा की थी कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता? इसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी ने यह घोषणा किए थे कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता। अगला क्वेश्चन है, centre for marine living resource and ecology कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है centre for marine living resource and ecology Kochi में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, प्याज उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य अग्रणी है? इसका सही आंसर है प्याज उत्पादन में भारत का महाराष्ट्र राज्य अग्रणी है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? इसका सही आंसर है संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति पाँच वर्षों के लिए की जाती है। अगला क्वेश्चन है, बिहार में लोकसभा की सीटों की संख्या कुल कितनी है? इसका सही आंसर है बिहार में लोकसभा की सीटों की कुल संख्या चालीस है। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत काल में धर्म विभाग एवं दान विभाग के प्रधान को क्या कहा जाता था? इसका सही आंसर है सल्तनत काल में धर्म विभाग एवं दान विभाग के प्रधान को सद उस सुदूर कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।